So the question is, the coordinates of a particle moving in xy plane are given by x is equal to 2 plus 4t, y is equal to 3t plus 8t square. The motion of the particle is, और ये आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं सामने, ठीक है। और ये आपका x और y का, अ, इक्वेशन दिया हुआ है जिसके अकॉर्डिंग ये मोशन कर रहा है। तो बेटा पहले तो सबसे पहले ऑप्शन पढ़िए। ऑप्शन में क्या दिया हुआ है? Uniformly accelerated, uniformly accelerated, non uniformly accelerated. यानी यहाँ पर पहली चीज़ तो आपसे एक्सेलरेशन के बारे में ही बात की गई है। अब आपका x जो है वो t के ऊपर डिपेंडेंट है, y भी आपका t के ऊपर डिपेंडेंट है। तो समझिए बात को, अगर आपका x के जो है वो t के ऊपर डिपेंडेंट होता है तो अगर मैं इसका सिंगल डिफरेंशिएशन करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है? वेलोसिटी। और इस वेलोसिटी का एक और बार डिफरेंशिएशन करता हूँ तब मुझे क्या मिलता है? एक्सेलरेशन। या फिर मैं सिंपली बोल सकता हूँ एक्सेलरेशन मुझे क्या मिलेगा? डिस्प्लेसमेंट का डबल डिफरेंशिएशन। ये भी बोल सकता हूँ ना मैं, यानी मुझे क्या करना पड़ेगा? डबल डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा दोनों केस में। तो मैं x का अगर सिंगल डिफरेंशिएशन करता हूँ तो इसको एक सिंगल डिफरेंशिएशन तो यही निकाल लेते हैं, इसका v एक v निकाल लेते हैं इनटू x डायरेक्शन में। सो 2 का डिफरेंशिएशन तो 0 हो गया, बेसिक पता है। फोर टी तो 4 कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, टी का टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन 1 हो जाता है, यानी इसका we x कितना हुआ? 4 मीटर पर सेकेंड। अगर मैं वी वाई निकालता हूँ सो थ्री टी का कितना हो जाएगा? 3 प्लस 8 कॉन्स्टेंट बाहर रहेगा, टी स्क्वायर का होता है टू टी, तो यानी हो जाएगा सिक्सटीन टी। बात समझ में आ गई। अब इसका एक और बार डिफरेंशिएट करूंगा तो ए एक्स कितना हो जाएगा बेटा हमारा? 0, और ए वाई कितना हो जाएगा बेटा हमारा? 3 का डिफरेंशिएशन 0 हो जाएगा, सिक्सटीन टी का बचेगा आपका 16। यानी बेटा एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है और वाई डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है वो कांस्टेंट है, यानी ऑब्जेक्ट आपका यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड होगा। उसने डायरेक्शन के बारे में कोई बात नहीं की गई है, यानी यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड आपका ऑप्शन नंबर ए में है और ऑप्शन नंबर सी में है, यानी आपका बी ऑप्शन और डी ऑप्शन तो आपका नहीं होगा। अब यहाँ पर दूसरी बात किसके बारे में की गई है? पाथ के बारे में। यहाँ पर पाथ है पैराबोलिक और यहाँ पर पाथ है स्ट्रेट लाइन, दोनों में से कौन सा पाथ होगा? तो बेटा पाथ के बारे में जानकारी के लिए हम टू डी में क्या करते हैं, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी निकालते हैं। इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी निकालने का तरीका क्या होता है, आप अपने नोट्स में देखिएगा, यही मिलेगा आपको। आप पहले देखते हैं कि किस डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो है। जिस डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो है वहां से आप क्या निकालते हैं, टाइम निकालते हैं। उसी टाइम को आप कहाँ पुट करते हैं, उस डायरेक्शन में जहां का एक्सेलरेशन जीरो नहीं है। जैसे इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी आप निकालते हैं तो एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो होता है, तो यहाँ पर सेकंड इक्वेशन लगाते हैं अपन और टाइम निकाल लेते हैं। उसी प्रकार वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो नहीं है तो इसी यहाँ पे सेकंड इक्वेशन लगाते हैं और जहाँ टाइम का टर्म होता है इस टाइम को वहाँ पुट कर देते हैं। इसी प्रकार आपका इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी निकलता है। यही बात है ना, हम यहाँ पर भी वही करेंगे।
एक्सेलरेशन जीरो कहाँ का है? एक्स डायरेक्शन का, यानी एक्स डायरेक्शन से हम क्या निकालेंगे? टाइम निकालेंगे। तो बेटा एक्स डायरेक्शन से टाइम निकालो, x is equal to two plus four t है, यानी ये हो जाएगा x minus two is equal to four t, यानी टी की वैल्यू हो जाएगी आपकी x minus two divide by four. इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा। हाँ, अब वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो नहीं है, यानी इसी के इक्वेशन में टी की वैल्यू को हम पुट करेंगे। So y is equal to three t, तो टी हो जाएगा आपका x minus two divide by four plus eight t square, यानी x minus two divide by four का होल स्क्वायर। ठीक है, अब मुझे बताना है कि ये पाथ स्ट्रेट लाइन का होगा या पैराबोलिक होगा। देखिए बेटा, स्ट्रेट लाइन का पाथ कब होता है? जब y प्रोपोर्शनल टू x का पावर सिंगल टर्म हो, तब ये स्ट्रेट लाइन का होता। मगर यहाँ x का पावर टू हो जाए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाए, तो फिर पाथ कैसा होगा? पैराबोलिक होगा। यहाँ तो x का पावर वन है, मगर यहाँ तो x का पावर टू हो जाएगा ना भाई, कैसे ना कैसे सॉल्व करोगे इसको तो x का पावर टू होना ही होना है। तो आपको तो हायर ऑर्डर देखना है, यहाँ हायर ऑर्डर कितना है? x का पावर टू, यानी ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो पाथ कैसा होगा आपका? पैराबोलिक, यानी यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड पैराबोलिक। ये कहाँ दे रखा है आपका? ऑप्शन नंबर ए में। ठीक है।